तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Wall Fan के थ्री स्पीड स्विच का कनेक्शन करने वाले हैं। इस वीडियो की सहायता से आप किसी भी Wall Fan के थ्री स्पीड स्विच का कनेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास हेवेल्स कंपनी का Wall Fan है। अगर आपके पास किसी और कंपनी का Wall Fan है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। थ्री स्पीड स्विच का कनेक्शन सेम ही रहता है सभी Wall Fan में। तो चलिए इसके बैक साइड में देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका मैंने कवर प्लेट निकाल रखा है। यहाँ पर इसे कनेक्शन दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर जो ये आपको ये रस्सी दिखाई दे रही है ये Wall Fan के मूवमेंट के लिए लगी होती है। और इसके अलावा जो दूसरी आपको ये रस्सी दिखाई दे रही है थ्री स्पीड स्विच के साथ कनेक्ट हो रखी है। ये थ्री स्पीड स्विच को कंट्रोल करता है और स्पीड को कम या ज़्यादा करने के लिए लगा होता है। इसके अलावा हम तार की बात करते हैं। देखिए यहाँ पर जो तार आई हुई है वो इस फैन मोटर के अंदर से आई है। देखिए चार तार है इसमें, एक ग्रे कलर की, एक ऑरेंज, एक ब्लू और ये रेड कलर की, चार कलर के तार है इसमें। ये जो कि फैन मोटर से आई है। ये दूसरा आपको वायर दिखाई दे रहा है ये मेन सप्लाई की है। तो चलिए अब इसका कनेक्शन करते हैं हम थ्री स्पीड स्विच में। यहाँ पर जैसे मैंने बताया था अभी ये फैन मोटर से चार तार आई हुई है और मेन सप्लाई की ये दो वायर है। इसका कनेक्शन हमें इसमें करना है। इससे पहले एक बार थ्री स्पीड स्विच को देखते हैं। यहाँ पर जो पहला टर्मिनल है वो लो स्पीड के लिए होता है, दूसरा वाला जो बीच वाला है मीडियम स्पीड के लिए, और जो ये थर्ड वाला है ये यहाँ पर हाई स्पीड के लिए लगा होता है। इसके अलावा मेरे पास यहाँ पर उषा कंपनी का Wall Fan रखा है और यहाँ पर जो थ्री स्पीड स्विच लगा है इस टाइप का लगा हुआ है। इसके ऊपर वन टू थ्री टर्मिनल लिखा हुआ है और ये वाला जो टर्मिनल है वो इस पर मेन सप्लाई की एक वायर कनेक्ट होती है। तो जो थ्री स्पीड स्विच होते हैं वो सेम ही होते हैं और उनका कनेक्शन भी सेम होता है। यहाँ देखिए जो टर्मिनल है इसमें मेन सप्लाई की एक वायर कनेक्ट करनी है। तो चलिए अभी इसका कनेक्शन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेन सप्लाई की किसी एक तार को लेना है हमें। तो यहाँ पर मैं इस वाले तार को ले लेता हूँ और यहाँ पर जो मोटर की जो वायर आई हुई है फ़ैन मोटर की, इसमें से हमें नीली वाली तार लेनी है। तो यहाँ पर मैंने इस ब्लू वाले वायर को मैंने ले लिया है। हमें क्या करना है, इन दोनों में से किसी वायर पे इसे कनेक्ट करना है। अगर आपके Wall Fan में इस ब्लू वायर की जगह ब्लैक वायर है तो भी आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ब्लू वायर था तो मैंने ब्लू वायर को मेन सप्लाई की एक वायर से कनेक्ट कर दिया है। अब इसके अलावा हमारे पास तीन वायर बच गए हैं, एक ग्रे कलर की वायर और एक ऑरेंज कलर की वायर और ये रेड वाली वायर और मेन सप्लाई की एक वायर रह गई है। इसे कनेक्शन करना है। तो सबसे पहले हमें इसकी स्पीड को चेक करना है कि इस वायर पे कितनी स्पीड आती है। तो इसे चेक करने के लिए मैं एक एक्सटेंशन बोर्ड ले लेता हूँ। तो देखिए मैंने एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया है। अब इसके प्लग को कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर प्लग लगा दिया मैंने, सप्लाई ऑन कर दी। अब हमें एक वायर का टुकड़ा चाहिए। तो देखिए मैंने एक वायर का टुकड़ा ले लिया है, मेन सप्लाई की एक वायर और इस रेड वाले वायर पर लगाते हैं। तो देखिए हमारा जो Wall Fan चल रहा है वो काफ़ी तेज़ चल रहा है। इसका मतलब जो रेड वाली वायर है वो हाई स्पीड के लिए। अब हम मेन सप्लाई की एक वायर और ऑरेंज वाले पे लगाते हैं। तो देखिए स्पीड जो है पहले से कम है, इसका मतलब ये ऑरेंज वाली जो वायर है वो मीडियम स्पीड के लिए। अब हम इस ग्रे वाली वायर और मेन सप्लाई की एक वायर पे लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमारी स्पीड है फ़ैन की तो पहले से कम है, इसका मतलब जो ग्रे वाली वायर है वो लो स्पीड के लिए है। तो इसी तरह आपको भी चेक करना है तीनों वायरों को, किस वायर पे स्पीड ज़्यादा आ रही है, किस पे मीडियम आ रही है और किस पे लो आ रही है। तो उसको आइडेंटिफाई करना है, फिर इसके कनेक्शन करने हैं।
फिर इन तीनों वायरों को हमें थ्री स्पीड स्विच के इन तीनों टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। इसके अलावा हमारी जो मेन सप्लाई की दूसरी वायर थी उसे हमें इस साइड के पहले वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे कनेक्ट कर दिया है। तो हमारी मेन सप्लाई की दोनों वायर कनेक्ट हो चुकी है, एक नीली वायर से कनेक्ट हो रखी है और एक इसके इस वाले टर्मिनल से कनेक्ट हो रखी है। अब हमें क्या करना है, ग्रे वाली जो वायर थी लो स्पीड के लिए थी, तो लो स्पीड के लिए पहला वाला टर्मिनल होता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको पहले वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया जो कि लो स्पीड के लिए है। तो यहाँ पर ग्रे वाली वायर कनेक्ट हो चुकी है। अब ये जो ऑरेंज वाली वायर थी मीडियम स्पीड के लिए थी, तो इसे हमें दूसरे नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैंने इसे दूसरे नंबर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया है। अब हमारे पास ये तीसरी वायर बची है, रेड वाली वायर, इसे हम इस तीसरे नंबर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए कनेक्ट हो चुका है। अगर आपके पास सोल्डरिंग आयरन है तो आप सोल्डरिंग भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो कनेक्शन हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए एक बार और कनेक्शन देखते हैं। मेन सप्लाई की एक वायर मैंने नीली वाले वायर से कनेक्ट कर दिया जो कि फैन मोटर से आई हुई है, और मेन सप्लाई की दूसरी वायर इस थ्री स्पीड स्विच के पहले वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर दिया। ग्रे वाली वायर पहले पे और ऑरेंज वाली दूसरे पे और रेड वाली वायर तीसरे टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया जो कि लो, मीडियम और हाई स्पीड के लिए लगी हुई है। और इसके कवर प्लेट को लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसके कवर प्लेट को लगा दिया है और अब हम इसे चेक कर लेंगे कि हमारा ये वर्क करता है नहीं करता तीनों स्पीड में। तो इसकी सप्लाई कनेक्ट कर देते हैं। तो देखिए इसकी सप्लाई मैंने ऑन कर दिया है। अब इसे पहले नंबर पे हम चलाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा वॉल फैन चल रहा है वो बहुत कम स्पीड में चल रहा है। हमने ग्रे वाली वायर पहले वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करी थी जो कि लो स्पीड के लिए थी, तो हमारा फ़ैन जो है लो स्पीड में चल रहा है। देखिए यहाँ पर दूसरे स्पीड में चलाते हैं तो हमारा वॉल फैन और तेज़ चलने लगा है। इसका मतलब जो ऑरेंज वाली वायर थी वो मीडियम स्पीड के लिए थी। इसे तीसरे नंबर पर चलाते हैं, देखिए स्पीड और तेज़ बढ़ गई है। जो रेड वाली वायर थी हमारी हाई स्पीड के लिए थी। तो आप भी इसी तरह इसे कनेक्शन कर सकते हैं। अगर आपको कनेक्शन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।